नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan electrical. So friends, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि XLPE cable है उसका कंस्ट्रक्शन कैसा रहता है, वो पूरा जो केबल है वो कैसे बनता है उसके बारे में हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और उसके कितने लेयर है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो गाइस, ये जो वीडियो है जैसे आप देख रहे हो पूरा PRACTICAL वीडियो है। ये जो फर्स्ट वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है ये जो है वो मेन CONDUCTOR है। तो एक जो CONDUCTOR है वहाँ से करंट जो है वो पास होता होगा, ये मेन CONDUCTOR है। CONDUCTOR के एग्जैक्ट ऊपर गाइस जो आएगा वो आएगा CONDUCTOR SCREEN, CONDUCTOR SCREEN आएगा और CONDUCTOR SCREEN के ऊपर एक लेयर आएगा उसको बोलते हैं हम INSULATION, जो XLPE insulation बना रहता है ये वाला है जो। तो इस फर्स्ट जो है वो CONDUCTOR, CONDUCTOR SCREEN, उसके ऊपर XLPE insulation और XLPE insulation के ऊपर वापस एक, अ, INSULATION SCREEN, मतलब ये INSULATION SCREEN और ये CONDUCTOR के ऊपर INSULATION SCREEN है, वो दोनों सेम ही रहते हैं। तो ये स्क्रीन, तो टोटल चार पार्ट ये हुए, CONDUCTOR, CONDUCTOR SCREEN, XLPE insulation, XLPE screen. उसके बाद गाइस आएगा एक कॉपर टेप, कॉपर टेप के ऊपर गाइस आएगा ये INNER SHEATH। INNER SHEATH के बाद गाइस क्या करेगा कि INNER SHEATH के बाद आएगा हमारा जो ARMOUR बोलते हैं, वो ARMOUR मैकेनिकली प्रोटेक्ट करता है केबल को, वो ARMOUR। और उसके बाद गाइस जो आएगा ये जो वाला है वो OUTER SHEATH। तो गाइस ऐसे टोटल एट पार्ट से, टोटल एट पार्ट से ये पूरा केबल बनता है XLPE cable. जैसे गाइस यहाँ क्रॉस सेक्शन व्यू में हम देखेंगे तो ये जो वाला पार्ट आप देख रहे हो वो है मेन CONDUCTOR। CONDUCTOR के ऊपर गाइस एक पतला सा स्क्रीन रहता है, जैसे ये यहाँ पे इसमें नहीं दिख रहा है बट उसके ऊपर जो स्क्रीन रहता है उसको बोलते हैं CONDUCTOR SCREEN। बाद में गाइस ये जो वाला बड़ा सा पार्ट इतना एरिया दिख रहा है उसको हम बोलते हैं, अ, XLPE insulation। और XLPE के INSULATION के ऊपर भी एक स्क्रीन रहेगा, INSULATION SCREEN, जैसे मैंने आपको यहाँ पे दिखाया है ये वाला, वो INSULATION SCREEN। और उस INSULATION SCREEN की भी थिकनेस बहुत कम है, इसलिए यहाँ पे आपको एग्जैक्ट यहाँ पे पता नहीं पर चल रहा है। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो तो आपको पतला सा दिख रहा है XLPE, अ, का जो स्क्रीन है वो INSULATION SCREEN है वो। और उसके ऊपर गाइस ये जो आएगा वो आएगा, अ, कॉपर टेप, कॉपर टेप के ऊपर आएगा INNER SHEATH, INNER SHEATH के ऊपर आएगा ARMOUR, ARMOUR के ऊपर आएगा OUTER SHEATH। तो ऐसे पूरा जो केबल है वो कंस्ट्रक्ट किया जाता है। तो I hope guys कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।
अब हम बात करने वाले हर एक इंडिविजुअल लेयर का पर्पस क्या है उसके बारे में। तो यहाँ पे मैंने एक सिर्फ फोटो ले लिया है, हमने पहले कंस्ट्रक्शन में पूरा PRACTICAL वीडियो देख लिया। यहाँ पे हम सिर्फ, अ, पर्पस के लिए बात करने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे एक फोटो क्लिक करके उसका जो इजी एक्सप्लेन कर सकूँ इसलिए एक फोटो ले लिया। तो एक जो फर्स्ट वाला जो पार्ट है वो है CORE। तो एक CORE का पर्पस केस क्या है कि वो इलेक्ट्रिकल करंट को सोर्स से लोड तक ले जाने का काम करता है। तो ये इलेक्ट-, ये जो CORE है वो बना रहता है कॉपर का या तो फिर एल्यूमिनियम का। और गाइस यहाँ पे जो फोटो में दिखाया है वो सिंगल CORE cable दिखाया गया है, बट केबल का जो टाइप्स आता है वो सिंगल CORE आता है, थ्री CORE आता है, थ्री पॉइंट फाइव CORE आता है और फोर CORE आता है। ऐसे चार टाइप का केबल आता है और जो मटेरियल है वो कॉपर या तो फिर एल्यूमिनियम रहता है। तो ये हुई बात CORE की। अब गाइस हम दूसरी बात करेंगे कि CONDUCTOR SCREEN, ये जो दूसरा जो ब्लैक वाला है वो है CONDUCTOR SCREEN। तो गाइस ये CONDUCTOR SCREEN है उसका पर्पस क्या है कि वो जो ये इलेक्ट्रिकल फील्ड है उसको ये CONDUCTOR की सरफेस पे यूनिफॉर्मली, यूनिफॉर्मली, अ, डिस्ट्रीब्यूट करता है इलेक्ट्रिकल फील्ड को, इलेक्ट्रिकल फील्ड को, मतलब कि इलेक्ट्रिकल फील्ड को यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करता है ये CONDUCTOR SCREEN. प्लस गाइस जो एक CONDUCTOR पे जो वोल्टेज इंड्यूस हुए वो वोल्टेज ये INSULATION की लाइफ को डैमेज ना करे, कि ये जो वोल्टेज है उसका स्ट्रेस है INSULATION पे ना पड़े, तो उसको आइसोलेट करने के लिए भी ये जो CONDUCTOR SCREEN यूज होता है, जिससे क्या है कि ओवरऑल लाइफ जो INSULATION की है वो बढ़ जाएगी। तो दो काम करता है CONDUCTOR SCREEN, एक तो है कि वो फील्ड को यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करता है और जो वोल्टेज स्ट्रेस जो आते हैं INSULATION पे वो भी रिड्यूस करता है। तो ये बात हुई CONDUCTOR SCREEN की। अब गाइस हम थर्ड बात करेंगे, ये जो है वो XLPE insulation, मतलब गाइस इसको हम बोलते हैं INSULATION, बट यहाँ पे ये जो थर्ड लेयर होता है वो INSULATION का होता है, बट यहाँ पे क्या है कि XLPE cable है, तो XLPE material use किया है इसलिए XLPE insulation बोला है। तो गाइस INSULATION का भी पर्पस आपको पता ही होगा कि INSULATION जो है वो लाइव पार्ट जो है लाइव CONDUCTOR है उसको आइसोलेट करता है दूसरे फेस के साथ या तो फिर ग्राउंड के साथ। तो ये मेन ऑब्जेक्टिव इसका है। अब गाइस INSULATION कितने के टाइप के आते हैं, XLPE यानी कि cross link polyethylene plus PVC plus guys rubber आते हैं, रबर का INSULATION भी आता है, और इलास्टोमर, इलास्टोमर। तो इतने चार टाइप के जो INSULATION है केबल में वो आते हैं। तो गाइस ये बात हो गई तीसरी INSULATION के बारे में। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, ये जो ब्लैक वाला फोर्थ पार्ट जो आप देख रहे हो वो, वो है guys INSULATION SCREEN, INSULATION SCREEN. तो गाइस INSULATION SCREEN जो है वो भी सेम एज ये जो CONDUCTOR SCREEN था वैसा ही पर्पस है उसका भी। तो आप समझ गए होंगे कि CONDUCTOR SCREEN अगर आपको पता चल गया तो वैसे ही INSULATION SCREEN का भी वही काम है कि वो यूनिफॉर्मली वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूट करता है एंड, uh, कोई भी वोल्टेज है वो आपके INSULATION पे आए और INSULATION की हेल्थ है वो डिटोरिएट ना कर पाए, उसके लिए ये, uh, एज अ शील्ड वर्क करता है। अब गाइस नेक्स्ट जो बात है वो है ये एक दो तीन चार और अब जो फिफ्थ वाला जो है वो है गाइस कॉपर टेप, या तो फिर इसको यहाँ पे कॉपर लिया है इसलिए हमने कॉपर टेप बोला, बट इसको गाइस बोलते हैं METALIC SCREEN. अब गाइस METALIC SCREEN उसका पर्पस क्या है कि ये जो बाहर के मतलब कि ये जो केबल है उसके पास में से कोई और, अ, फ्रीक्वेंसी का या तो फिर कोई दूसरा केबल जा रहा है तो उसका जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है वो आपकी ये केबल को डिटोरिएट ना करे, उससे प्रोटेक्ट करने के लिए ये जो है वो METALIC SCREEN लगाया रहता है। तो ये जो METALIC SCREEN जो है वो एल्यूमिनियम टेप या तो फिर aluminium wire plus copper tape या तो फिर कॉपर वायर, मतलब ऐसे चार टाइप की आती है और ऐसा बनती है। यहाँ पे क्या है गाइस कि हमारे इस केस में ये कॉपर टेप थी तो ये कॉपर टेप, इसको हम METALIC SCREEN बोलते हैं। गाइस नेक्स्ट जो उसके बाद जो आएगा सिक्स्थ वाला, ये जो वाला वो है guys INNER SHEATH, INNER SHEATH. तो गाइस INNER SHEATH का काम क्या है कि ये जो INNER SHEATH है वो केबल को बाइंडिंग करने में, मतलब कि केबल को बाइंड रखने में काम करते हैं। मतलब कि यहाँ पे तो वन कोर है तो वो ये सर्कुलर ही है, बट गाइस अगर क्या होगा कि इसे तीन कोर का केबल होगा तो उसको सर्कुलर शेप देने के लिए, मतलब कि बाइंडिंग, हम जैसे बुक का बाइंडिंग करते हैं वैसे केबल का बाइंड करने के लिए ये INNER SHEATH यूज होता है। Plus guys as well as ये जो अंदर जो मॉइस्चर है या तो फिर, अ, वाटर कंटेंट अगर ट्रा-, अ, केबल में आ गया है तो उसको और अंदर नहीं जाने देगा, उसके लिए भी प्रोटेक्ट करता है। तो ये गाइस बात हुई INNER SHEATH की। अब गाइस नेक्स्ट जो सेवेंथ जो है वो है गाइस, ये सेवेंथ जो है वो है ARMOUR। तो गाइस ARMOUR मतलब क्या गाइस कि ARMOUR जो है वो, अ, एल्यूमिनियम का बना रहता है, एल्यूमिनियम एस डब्ल्यू एस यानी कि स्टील वायर एस डब्ल्यू ए तो स्टील वायर, अ, ARMOUR और ए डब्ल्यू ए यानी कि एल्यूमिनियम वायर ARMOUR। तो गाइस ये दो टाइप के ARMOUR आते हैं, S W S and A W A. तो जो मेन पर्पस जो ARMOUR का है वो कि जो बाहर का कोई मैकेनिकल स्ट्रेस अगर केबल पे आएगा तो ये पहले इसके ऊपर आएगा, तो ये केबल को प्रोटेक्ट कर लेगा। जैसे कि कोई केबल के ऊपर से कोई हेवी मशीन पास हो रहा है या तो फिर कोई हम एक्सकेवेशन के टाइम कोई उसके ऊपर कोई, अ, जो टूल्स या टैकल्स गिरते हैं या तो फिर हम अनइंटेंशनली गिराते हैं, तो जो भी मैकेनिकल स्ट्रेस जो आता है वो डायरेक्टली हमारे INSULATION पे ना आए, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ये ARMOUR लगा रहता है। तो ये मैकेनिकली, अ, प्रोटेक्ट करता है केबल को। अब गाइस नेक्स्ट जो बात है, लास्ट पार्ट जो है वो OUTER SHEATH। तो ये OUTER SHEATH है गाइस वो केबल का एक्सटर्नल प्रोटेक्ट करता है, मतलब एक्सटर्नल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। जैसे कि एटमॉस्फेयर है, वाटर इनग्रेंस है, प्रोटेक्शन अगेंस्ट थर्माइट, यानी कि कोई मतलब ऐसे जो, अ, इंसेक्ट है जो केबल मतलब कि केबल को, अ, उसका आउटर लेयर है उसको या तो फिर केबल के इंटरनल लेयर को ख़राब कर सके, तो ऐसा ना हो उसके लिए ये OUTER SHEATH लगाया रहता है। प्लस गाइस ये यूवी रेज से भी प्रोटेक्ट करता है, तो उस हिसाब से ये OUTER SHEATH है वो बनाया रहता है। प्लस गाइस ये OUTER SHEATH जो है वो पीवीसी का बना रहेगा, पीवीसी का। प्लस गाइस ये क्या है कि फायर रिटार्डेंट होगा। तो फायर रिटार्डेंट का मीनिंग गाइस क्या है कि फायर रिटार्डेंट का मीनिंग है वो फायर को अगर कोई एक पर्टिकुलर पॉइंट पे फायर हो गया तो वो उतने पॉइंट तक ही रहेगा, उसको आगे फैलने नहीं देगा। तो fire retardant plus low smoke रहता है, मतलब कि फायर तो होगा बट वो जो फायर होगा उससे जो स्मोक प्रोड्यूस होगा वो भी बहुत ज़्यादा स्मोक प्रोड्यूस नहीं होगा। तो इस टाइप का ये आउटर लेयर रहता है।
तो आई होप गाइस आप समझ गए होंगे कि एट जो लेयर है core, conductor screen, insulation, insulation screen, copper metallic screen या तो फिर कॉपर टेप, उसके बाद inner sheath, armour and outer sheath का पर्पस क्या होता है XLPE cable में। थैंक यू गाइस, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए। अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।